एक बार मिक्स कर लेंगे और अब इसमें डालूंगे पाव वाजी मसाला यह चार जलों के इसाफ से अब यह तो अकोडिंग है मैं तो दो जलों के इसाफ से बना रहे हूं तो दो टेबल स्पून पाव वाजी मसाला डाल देंगे हाई दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारी चैनल पर तो आज हम बनाएंगे पाव वाजी मसाला तो चलिए देखते हैं किस तरह से बनाते हैं तो सबसे पहले हम साबुत धनिया लेंगे तो मैं वन फोर्थ कप साबुत धनिया ले रहे हूं आज से दस लोंग ले लेंगे इसमें डाल देंगे यह मैं टेबल स्पून ले रहे हूं तो दो टेबल स्पून जीरा डाल देंगे डेट टेबल स्पून सों एक टेबल स्पून काली मिर्च चार से पांच हम बड़ी लाइची ले लेंगे अगर बड़ी है आपके पास मोटी है तो पांच ले लें मेरी थोड़ी कुछ छोटी है इसलिए मैं च्छे ले रही हूं अब इन्हें हमें ड्राय रोस्ट करना हैं गेस पर रख देंगे एक दालचिनी का टुकड़ा लेंगे और इससे हम भून लेंगे वैसे अगर आपके पास गरम मसाला बना हुआ तयार है तो आप इसमें गरम मसाला डाल दीजिए पीसते समय और बस इसमें साबुत धनिया जीरा सोंब हुआ ब बड़ी लए चीघर मसाले में और चिनी जराम मसाले में उति एफ तो घरम मसाला डालनी की आशक्ता भी नहीं रहेगी और बाकी अगर ऐसा बनाना चाहती तो इसतरे से आप बना सकते हो कि मेरे पास तो गरब मसाला बनावा रेडी रहता है तो मैं अक्सर गरब मसाला डाल देती तो फिर हम यह अलग-अलग चीद डालने के आश्रक्पा नहीं पड़ती कुछबू आने लग गई है इसमें तो आप किस तरह से बनाते हो वो भी आप मुझे बता सकते हो इसमें तेज वत्त भी डालता हैं । भी कि जालते हैं धिग भी डालते हैं based कि इस समेने डाल दूंगे इसमें लाल मिर्ची यह आप कसमेरी तो कसमाल दीए मेरे पासこの वाली है तो मैं यह डाल दू चार से पांच हम लाल मिर्ची डालेंगे अगर आपकी गीली है तो आप इसे थोड़े दिर धूप में सुका दे तो पूरा हम एक टेके बता देते हैं ताकि आपका भी पाव भाजी मसाला ट्रेस्टी बने बस पांच मिली टोटल इसे हमें रोष्ट करने में लगेगा ज्यादा समय नहीं लगेगा देखे इसमें चिट-चिट की आवाज आने लग गई है अच्छे भुनी-भुनी से कुश्बू आने लग गई तो गैस्ट बन कर देंगे इने हम थंड़ा वोने देंगे थंड़ा होने के बाद इनहें हमें पीश्ट न 해 तो इसे बिलकूल थंड़ा होने देंगे प्लाद हम मिलते हैं तो यह सबी Books थंडी हो गई अब इसे हम ढालेंगे जार में है और अब इसमें हम डालेंगे पिसेवे मसाले तो मैं इसमें डाल रहे हूं काला नमक देड़ टेबल इस्पून काला नमक डाल देंगे एक टेबल इस्पून हल्दी दो टेबल इस्पून अमचूर पाउडर और अब इसमें मैं डालूंगे लाल मिर्ची दो चम्मज हम लाल मिर्ची डाल देंगे और बस इन सब को हम पीस लेगे यह हमने पीस लिया अब इसे हमें चानेंगे कोई भी मोटा हिस्सा होगा तो उसे हम बापिस पीस लेंगे इसे हम एक बार और पीस लेते हैं यह हमने पीस लिया और इसे हमने छान लिया देखिए अब हम भाजी तयार करते हैं तो भाजी बनाने के लिए मैंने यह सब्जियां लिए कि मैं बीट रूट को स्टोर करके रखती हूं गर्मियों के मौसम में घाजर नहीं आती तो बीट रूट डाल देते हैं इसे कलर भी आ जाता है वो टेस्ट में कोई फरक नहीं पड़ता तो मैंने इसमें गाज गाजर नहीं लिए गिया लिए तो भाजी बनाने के लिए हम बटर डाल देंगे आप तेल में बना सकते हो तो मैं बटर डाल रहे हैं तो थोड़ा सा थेल डाल देंगे ताकि भाजी ज़लेने नहीं देटेल में अलग से बताएं गे बस अब इसमें यह जो हमने भाजी हमने कोई अभी बाजी को उबाला नहीं है बाजी को डाल देंगे जो सब्जी आप डालना चाहते हैं वह आप इसमें डाल लें एक बार मिक्स कर लेंगे और अब इसमें डालूंगे पाव वाजी मसाला इस चार जलों के इस पितने जलों के साफ से अब यह तो अकोडिंग है मैं तो दो जनों के साफ से बना रहे हूं तो दो टेबल इस्पून पाव वाजी मसाला डाल देंगे और थोड़ा सा मिसमें डाल देंगे नमक साधा नमक बनफोर चमस करीबन साधा नमक तरह हम टेस्ट कर लेंगे क्या कमी है इसमें वही चीज हम बाद में इसमें डालेंगे देखते हैं भाजी कैसी बनती है इसमें डाल देंगे पानी और अब ले लेंगे हम इसमें चार से पांच शीठी तो यह हमारी भाजी बनके रेडी हो गई है और यह हमारा पावजी मसाला नमक आप कि सोचके ही डाले क्योंकि हमने नमक इसमें डाल दिया है जो आमने इसमें डाला है वो बिल्कुल सही है मैंने टेस्ट करके देख लिए बस मुझे अगर आप पी सपाईसी खाते हो तो यसमें भास थोड़ से लाल बचा आ Though आपको अगर आप स्पाइसी नहीं खाते और नोर्मल खाना चाहते तो वह बिल्कुल एकुरेसी है वाकि नमक इसमें डाल दिया तो आप ध्यांस नहीं डाले नमक नहीं डालना में जितना मैंने वनफोर्च में डाला बस सब्जी के अकोडिक थोड़ा साही डाले अगर फिर आपको कम लगे तो आप डाल लीजिए तो मैंने विल्कु टेस्ट कर लिया है तो यह हमारी पावभाजी बनके रड़ी हो गई यह पावजी मसाला तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह रेसिपी पसंद आएगी और आप जरू ट्राइक करोगे तो मिलते हैं नेक्स्ट रेस और आप इपको सेपी मेंग बगाई